प्रेंग्स में डॉक्टर सुहेल दलाल और आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डॉक्टर दलालस आयरुवेदा में यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं मखाने के बारे में आप लोगों ने सुना होगा मखाना आज कल बहुत फेमस है मखाना और मखाना का उल्लेक आयरुवेद में भी मिलता है तो आज इस वीडियो में हम फुल इंफर्मेशन प्रोवाइड करेंगे मखाना के बारे में मखाना है वो स्पेशली बिहार और बंगाल के जो पॉन्जे वहां के जो तालाब है उसमें मिलता है उसमें उसके जो पत्ते होते है वो पानी के उपर तेरते है उसके नीचे एक डंडी होती है जिसमें नीचे की और उसके बीज होते है जब ये बीज निकाले जाते हैं चिल के तो ब्लैक कलर की बीज होते हैं उसको जब फ्राइ करके फोड़ा जाता है उसमें से मखाने बनते हैं ये मखाने का सेवन कुछ लोग पाउडर के सुरूप में उसको मखाने को अच्छे से बून के उसका पाउडर बना देते हैं कुछ कुछ लोग मखाने को दूद के साथ मिला के मखाने की खीर बना के उसका सेवन करते हैं और कुछ लोग जो है वह मखाने को पॉपकॉन की तरह उसको फोड के भी उसका सेवन किया जा सकता है तो इस तरीके से अलग अलग तरीके से मखाने का सेवन किया जाता है मखाने को एक कै जी पानिक अगर गुण देखे जाए तो वो गुरू और श्नीग्द है मतलब के slightly कफ वर्धक है यह हेवी होता है बोडी में और उसका जो रश है उसका जो टेस्ट है वह मदूर और हलका सा करवा और कसेला होता है उसका स्वार क में रस जो है और अगर हम बात करें तो त्रिदोष्ट के इसाब से वात्पित कफ के इसाब से यह बात्पित को बैलेंस करने वाला और त्रिदोष्ट नाशत्थ मतलब बैस सेक्शियल टॉनिक है डापिलिटी जेनरल डापिलिटी यानि शरीर की दूर्बलता को दूर करता है अब हम आये देखते हैं मखारे के अलग-अलग रोगों में इसके उपयोग के बारे में यहां पर मैं आपको फुल डीटेल बताऊंगा कि कौनसे रोग में किस तरह से मखाने का सेवन हमें करना चाहिए जिन लोगों को कमजोरी रहती है वीकनेस रहती है बार-बार ठक जाते हैं तो वैसे लोगों को सुब़ा खाली-पेट मखाने की खीर का सेवन करना में से सरीट की वीकनेस दूर हो जाती है जो लोगों की सेक्शन र。 mostrar कUNG करने की सेक्स की इच्छा कम होती है वैसे लोगों को मखाने को 4K उसका सुरूप उसका आप regular 7 कर सकते हैं मखाने को 4K उसका आप 7 कर सकते हैं उसमें नमक डाल के उसका 7 किया जाता है ताकि वो शरीर में heavy ना पड़े तो उसी साब से मखाने का 7 सुबह साम करने से sexual desire में बड़ोतरी होती हुई देखी जाती है और जिन लोगों को जिन लेडिस को delivery आती है तो post labor delivery के बाद मखाने की खीर खिलाई जाती है मखाने की खीर जो है वो वात और पित की शामक होती है इसलिए डिलेवरी के बाद सुबा शाम दोनों टाइम खाना खाने के एक गंटे के बाद मखाने की खीर का सेवन करना पोस्ट लेबर में बहुत फाइदा कारक सिद्ध होता है उसके अलवा जिन लेडिस को लिकोरिया की शिकायत है लिकोरिया यानी सफेद पानी स्वेद प्रदर का होना जिन लेडिस को बार बार सफेद पानी की शिकायत होती है स्वेद प्रदर होता है उसकी वज़े से हाथ और पेरों में दर्द होना और पेरों के जो काफ मसल से उसम यह सुवा और शाम Laz झाल या खाना खाने से एक से दो घंटे करना मखकर को दूद में उभांके मिस्री करने उसको खฯू करूल में काफी अच्छा वाइदा होता है उसके लबा जुन लड़कों को नाइट फॉल की प्रवाइद होती हमारे पास काफी ऐसे पेशन्ट आते हैं जिनको रात में वीरिया का स्खोलन हो जाता है रात में नाइट फोल हो जाता है उसकी वज़े से वीक्नेस आती है आखों के नीचे काले गड़े आ जाते हैं वैसे लणकों को मखाने का पाउडर आधी चमच सुबा में और आधी चमच शाम को खाना खाने के एक गंटे के बाद पानी में या दूद में मिक्स करके लेने से अच्छे रिजल्स मिलते हैं इंपोर्टन्सी जिन लोगों को नामर्दी का प्रोब्लम है बिल्कुल ही मतलब जिनका पैनिस में इरेक्शन नहीं आता है और अगर व बनाके एक एक कटोरी सुबा और शाम खाना खाने के एक गंटे के बाद इसका सेवन करने से इंपोर्टन्सी के प्रोब्लम में काफी एच्छे रिजल्स देखे जाते हैं अर्ली डिस्चार्च वो भी सेम मैंने आपको बताया उसमें भी मखाने की खीर का आप सेवन कर सकते जिसे जिसे सिग्रव पतन कहा जाता है जिन लेडिस को बार बार गर्ब रहेंके गर्ब पात हो जाता है वैसी लेडिस को मखाने की पावडर के स्वहन करना उनके लिए पाईदाकारत सिध्ध होता है एक चमच सुबा और एक चमच साम को खाना खाने के एक गंडे के बाद मखाने के पाउडर का तीन महीने तक regular seven करने से घर अच्छे से रह जाता है उसके बाद जिन लोगों को heart disease है जो heart disease के patient है उनके लिए तो मखाना वर्दान के सुरूप है क्योंकि ये शरी में वाई और पित का शमन करता है heart disease के patient को specially मखाना खाना चाहिए वो इसको एक food के सुरूप में या snakes के सुरूप में दूपेर को 4-5 बजे के टाइम पे जब भूख लगे वो टाइम पे मखाने का seven snakes के सुरूप में भी कर सकते हैं एक बाउल मखाना लिया और उसको फोर के उसमें थोड़ा सा नमक डाल के आप खा सकते हैं उसके लावा जिन लोगों को हीमोफिल्या के पेशंट है रंग अंधता बोलते हैं हीमोफिल्या के जो पेशंट है उन लोगों के लिए मखाने का seven इसी तरह से करना चाहिए रग्तपित जिनको होता है जिनको नैजल ब्लीडिंग होती है जिस जिनकी बार-बार नात में से अगर गर्मी में जाते है तो नात में से ब्लीडिंग सुरू हो जाती है वैसे patient के लिए मखाने की खीर का सुबा खाली पेट सेवन करना बहुत हितावा साबित होता है जिनको burning sensation होता है कुछ लोगों को हाथ और पेरों के तलूओं में बहुत जलन होती है और ऐसे हाथ करते हैं तो इसमें से ऐसे पसीना टपकता है इतना ज्यदा पसीने का problem और गर्मी का problem होता है इसको भी वाई और पित की ही वृद्धी कहीं जाती है इसमें भी सुबा खाली पेट मखाने की खीर का सेवन करने से बहुत उत्तम results प्राप्त होते है जिन लोगों को regular belching रहता है gas, acidity, gas, acidity रहती है उन लोगों के लिए मखाना एक super food है जिसका सुबा में खाली पेट खीर के सुरूप में सेवन किया जा सकता है निरोपेथी और बर्निंग सेंसेशन जिन लोगों को diabetes की वज़े से या कुछ और कारणों की वज़े से हाथ और पेरों के तलवे में जलन होना और निरोपेथी की वज़े से पेन होता है उनके लिए भी मखाने का सेवन खाना खाने से दूद के साथ मिक्स करके खाना खाने से एक गंटे पहले मखाने का सुबा साम सेवन करने से एक एक चमच मखाने का पाउडर एक कब दूद के साथ खाना खाने से एक गंटा पहले सुबा और स्राम सेवन करने से नियुरोपथी के प्रोब्लम में और बर्निंग सेंसेशन में काफी अच्छे रिजल्स मिलते हैं उसके अलावा जिन लोगों को फीवर बहुत लोंग टरम फीवर आया हो कोई भी लोंग टरम फीवर की वज़े से जब वीक्नेस आ जाती है तो वो फीवर को ठीक होने के बाद मखाने का सेवन करने से पेशन को रिकावरी जल्दी आती हो जल्दी फिट हो जाते हैं जिनको डिसेंट्री का प्रोब्लम होता है मतलब जिनको पेट में दर्धों के बार बार दस्त होते रहते हैं वैसे लोगों के लिए मखाने का सेवन करना अच्छा होता है लेकिन ऐसे लोगों को मखाने का सेवन दिन में एक बार आधी चमच पावडर के सुरूप में खाना खाने के एक गंटे के बाद करना चाहिए जिन लेडिस को बहुत ज्यादा अतियार्तों की सिकायत होती है वजाइना से ज्यादा ब्लीडिंग होती है पीरियेट के दिनों में भी ब्लीडिंग बहुत ज्यादा होती है हर 15-10 दिन पर ब्लीडिंग सुरू हो जाती है वैसे पहले मखाने के powder का सेवन करेंगे तो उनको काफी अच्छे results मिलेंगे जो diabetic complications होते हैं diabetes एक दीमा जहर है और उसकी वजह से सरीर में काफी सारे complications आते हैं तो diabetic patient के लिए भी मखाने का सेवन करना अच्छा माना जाता है जिन लोगों को नींद की सिकायत है लेट नाइट तक नींद नहीं आती विश्तर में इदर उदर गूमते रहते हैं वैसे लोगों को सुबा और साम खाना खाने के बाद मखाने की खीर बना के उसका सेवन करने से नींद की प्रोब्लम सोल हो जाती है और साउन स्लिप आती है जिनको कब्ज र यह मखाना खाना काफी अच्छे रिजल्स प्रोवाइड करता है उन लोगों को मखाने का पाउडर एक चमच सुबा में और एक चमच शाम को खाना खाने के गंटे के बाद लेने से काफी अच्छे रिजल्स मिलते हैं जो लोग मोटा पे से पीडित है तो वह अपने खोराक प्रोटीन और फाइबर अच्छी मातर में मिलेगा और आपकी फैट भी उससे कम होगी और एक प्रेगनेंट लेडिस के लिए मखाने को सप्लिमेंट बना जाता है क्योंकि प्रेगनेंट लेडिस को बोड़ी में केल्शियम की जरूरत होती है प्रेगनेंट लेडिस को प्रेगनेंस प्राप्त होते हैं जिन लोगों को जहीं आ जाती है पर मतर्ले रोग देखा जाता है तो तो मेलाजमा के पेशंट भी खाना खाने के एक गंटे के बाद एक एक चमच मखाने के पाउडर का रेगूलर सेवन करें, दोसे तीन महीने तक यह सेवन करने से जाहियां जो है वो कम होती जाएंगी, दोस्तो तो यह मैंने आपको मखाने के बारे में कुछ बेनिफिट्स बत कर दोसे ओती मता में में सेवने के भीर गुछ अनिया थाज़िक thinking YouTube कि पुमें कर दो में मित रिंचिड़्स और existing आखके भीर जोगज़ दो है यह झाल